वैसे जुरूरी नहीं है लेकिन वीडियो को लाइक या पिडिसलाइक कर दिया करें मूवी का स्टार्ट एक लड़के को दिखाते हुए होता है जिसका नाम जोश होता है जोश काफी अपसेट था क्योंकि उसके स्कूल में सब उसे इग्नोर करते थे कोई भी उसे ठीक से सेदे मूँ बात नहीं करता था फिर हमें जोश के स्कूल में एक लड़का विलियम दिखाया जाता है जोके काफी रूट था और स्मार्ट बने की बहुत कोशिश करता था और वो खुद को स्कूल का डौन समझता था फिर विलियम अपनी एक फ्रेंड टाशा से कहता है कैसी हो टाशा अच्छा लगा तुम्हें यहां देख कर तो बताओ इस वीकेंड तुमारा क्या प्लैन है क्या कर रही हो तुम तब टाशा बताती है कि कुछ खास नहीं इस वीकेंड पर मैं अपने घर में ही रहूंगी क्यूंकि मेरी मदर ने नया फ्रिज पर चेस किया है जिसके डिलिवरी मुझे ही रेसीफ करनी होगी क्यूंकि मेरी मदर अपनी कंपनी के साथ एक टूर पर जा रही है जिसकी विज़े से घर के सारे काम मुझे ही देखने होंगे तबी विलियम को फ्रेंड उसे कहता है वो देखो विलियम ग्राउन में तिन बच्चे जा रहे हैं और ये तीनों कोई और नहीं बलके जोश और उसके दो फ्रेंड्स थे असल में ये लोग उनका मजाग बना रहे थे इसके बाद विलियम अपने फ्रेंड्स के साथ उन तिनों की पास जाता है यहाँ पर भी विलियम डौन बने की कोशिश करता है और उनसे मिस बिहेव करने लगता है वो जोश और उसके फ्रेंड्स को अब्यूस करता है इसके बाद जोश को फरंड टीवी पर एक मूवी लगाता है कोई स्लेशर मूवी एक आदमी को टार्चर कर रहा था इसके बाद वो से तड़पा कर मार देता है अब जोश को फरंड तो पहले ही घुसे में था इस मूवी को देखकर उसके जहन में कुछ खयाल आने लगते हैं असल में उसने भी विलियम से बदला लेने का और उसे सबक सिखाने का ठान लिया था फिन नेक्स डे वो तीनों फ्रेंड्स स्कूल जाते हैं लेकिन आज भी विलियम के फ्रेंड्स उनका मजाग ही बनाते हैं अब वो तीनों फ्रेंड्स मिलकर प्लैन बनाते हैं वो कल रात होने वाली स्कूल पार्टी में बोम ब्लास्ट करेंगे उस जगह पर जहां पर विलियम और उसके फ्रेंड्स होंगे अब इस तरह से तो बाकी लोगों की भी जान जा सकती थी लेकिन उन्हें किसी की कोई परवान नहीं थी वो तो बस विलियम से बदला लेना चाह पिर चाहे इसका अंजाम कुछ भी हो पिन नेक्स डे जोश का फ्रेंड्स उसके घर पर ड्रॉप करने जा रहा था लेकिन तब ही वो रास्ते में गाड़ी रोक लेता है और जोश को कहता है वो देखो जोश तुम्हारी नेबर टाशा के घर एक ट्रॉक आया है और जरा उस ट्रॉक पर लगे स्ट्रिकर को तो देखो उस पर एक किलर की बारे में लिखा हुआ है असल में ये किलर बहुत खतरनाक है और इसके पास बहुत सारी गर्ण्स भी है और अगर हम इस किलर की हैल्प लें तो हम बॉंब लास्ट किये बगर ही विलियम से अपना बदला ले सकत चलो अब जल्दी करो और ट्रोक की नमबर को नोट करो तब ये सुनकर जोश ऐसा ही करता है और वो उस नमबर को जल्दी से नोट कर लेता है इसके बाद वो तीनों दोस्त मिल कर उस नमबर की मदद से किलर का पता लगवाते हैं यहां पर जोश का फ्रेंड कहता है कि मैं और उस killer के पास जाएंगे और उसे हम William के बारे में सब कुछ बता कर उसे help मांगेंगे और अगर वो हमारी help करने के लिए agree हो गया तो हमारा जो bomb blast का plan है हम उसे cancel कर देंगे इसके बाद हमें जोश और उसका friend गाड़ी में दिखाये जाते हैं तभी जोश का वो friend गाड़ी रोकता है और अपने दूसरे friend को कहता है कि हम उस killer के पास जा रहे हैं और अगर हमें आने में देर हो गई तो तुम plan के मताबिक party में bomb blast कर देना इसके बाद जोश और उसका friend उस killer से मिलने चले जाते हैं इस जगापर बहुत सारी गाड़ीयां गड़े हुई थी जो बहुत पुरानी थी जिन्हें देखकर जोश कहता है कि यहाँ पर तो दूर दूर तक सिर्फ गाड़ीयां ही नजर आ रही हैं जोश का friend उसे बहुत सारी बुलिट्स दिखाते हुए कहता है यह देखो जोश इनके पास बहुत सारे weapons भी हैं इसके बाद वो दोनों आगे बढ़ जाते हैं जहां पर उन्हें गाड़ीयों की एक काफी बड़ी दिवार दिखाई देती हैं लेकिन वो उसे भी इग्णूर करके आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल एक trailer की पास पहुंच जाते हैं लेकिन वो trailer बन था लेकिन फिर वो उसकी window के जरीए अंदर आ जाते हैं अब उस trailer में सामान तो था लेकिन वाँ पर कोई भी नहीं था तबी वो लोग एक खास किसम की जगा को नाटिस करते हैं तब वो सोचते हैं कि शायद गन्स यहीं पर छुपाई होंगी लेकिन चेक करने पर उन्हें पता चलता है कि यह तो एक सीक्रट रास्ता है और यह रास्ता एक बेस्मेंट की तरफ जा रहा था और फिर यह दोनों उस बेस्मेंट में चले जाते हैं तब यह उन्हें बाहर से किसी चीज़ की आवाज सुनाई देती है इसलिए वो वापिस उपर आ जाते हैं असल में बाहर एक ट्रॉक आकर रुका था और उस ट्रॉक में कोई और नहीं बलके इस ट्रेलर का मालिक किलर था तब किलर एक फ्रिज को ट्रॉक से नीचे फैंकता है उस किलर को देखर यह दोनों काफी डर जाते हैं और दुबारा से बेस्मेंट में आ जाते हैं इतने बड़े बेस्मेंट को देखकर जोश का फ्रेंट काफी हैरान था तब ही उन्हें फिर से किसी चीज़ की आवास सुनाई देती है और वो दोनों डर जाते हैं और भागते हुए वो बेस्मेंट के और अंदर आ जाते हैं यहाँ पर जूश का फ्रेंड उसे बताता है कि ये किलर एक हतरनाक सीरिल किलर है और जरूर वो लोगों को यहाँ पर लागर टॉर्चर करता होगा और बाद में उन्हें तड़पा तड़पा कर मार देता होगा तो जरा सोचो जोश अगर वो किलर विल्यम को भी तडपा तडपा कर मारे तो हमें कितना मज़ा आएगा कितना नजॉय करेंगे हम इसके बाद उन्हें फिर से कोई आवास सुनाई देती है ये शायद किसी के आने की आवास थी इसलिए वो दोनों जल्दी से छुप जाते हैं एक जगा पर असल में वहाँ पर वो किलर था जो उस फ्रिज को अंदर ले आता है अंदर लाने की बाद वो उस फ्रिज को आपन करता है और उस फ्रिज में एक लड़की थी और ये लड़की कोई और नहीं बलके जोश की नेबर और विलियम की फ्रेंड टाशा थी जिसे जोश यहाँ पर देखकर काफी हरान था क्योंकि उसने तो उसे अपने घर में देखा था यानि जब एक ट्रॉक आया था फ्रिज लेकर अब जोश का फ्रेंड उससे कहता है कि ये भी तो हमारी दुश्मन ही है ना क्योंकि ये विलियम की फ्रेंड जो है तो जरूर इसे भी मरना चाहिए और तबी अचानक से कोई जोश की फ्रेंड पर अटेक कर देता है यहाँ पर जोश बिल्कुल ठीक टाइम पर पीचे होकर छुप जाता है असल में उसके फ्रेंड पर अटेक किलर ने किया था और वो जोश को देख नहीं पाता और अब किलर के काम का टाइम हो गया था और उसका काम किया था ये तो आप अभी देखी लेंगे वो किलर टाशा को लिटाता है और पिर एक शैतान की वर्षिप करने लगता है यानि वो शैतान को याद करने लगता है इसकी बाद वो अपने खास किसम के कपड़े पहनता है फेस पर अजीब सा मास्क लगा लेता है और अब वो बिल्कुल इसी बीस्ट की तरह लग रहा था असल में ये किलर एक साइको सीरिल किलर था जो के कैनेबल भी था और ये अपने विक्टिम्स को मार कर खाता था और अब वो किलर अपने टोल्स लेकर जोश के फ्रेंड के पास आता है जिसकी मदद से वो उसकी आँकों के उपर का मास काटने लगता है और फिर वो उस मास को खा लेता है ऐसा करने की बाद वो जोश की फ्रेंड को शूट करके मार देता है अब अपने बेस्ट फ्रेंड को खो देने की वज़ेसे जोश काफी दुखी था लेकिन साथ साथ वो काफी डरा हुआ भी था तब ही अचानक से उपर से किसी चीज़ की आवाज आती है और किलर उसे चेक करने के लिए जाता है तब मूगी का फाइदा उठा कर जोश टाशा के पास आता है टाशा उसे हेल्प मांग रही होती है तब जोश उसे कहता है कि परेशान मत हो मैं बहुत जल तुम्हें यहां से अजाद करवा कर ले जाओंगा और तब ही कदमों की आवाज सुनकर जोश फिर से चुप जाता है इसके बाद किलर वहाँ पर एक और लड़की की डट बॉड़ी को लेकर आता है असल में जो आवाज सुनकर किलर जैक करने के लिए गया था वो इस लड़की की आवाज थी जोकि बाई मिस्टेक उसके स्टिकाने पर आ गई थी फिर ये सरफिरा इनसान उस लड़की की डट बॉड़ी को अच्छी तरह से बान कर उसे केल्ज की मदद से मजबूती से लिटाकर उसका गला काड दीता है इसके बाद किलर एक बाईक को स्टार्ट करता है ये वो बाईक थी जससे कोई हेवी चीज खैंची जाती है वो किलर एक हुग को उस लड़की की बाड़ी में लगाता है ऐसा करने की बाद वो फिर से बाई को स्टार्ट कर दीता है जिसकी वजह से एक ही जटकी में उस लड़की की टड़ बॉड़ी की चीथड़े उड़ जाते हैं और उसकी सारी हड़ियां बॉड़ी से अलग हुजाती है अब यहां तक हमें ये तो बता चल गया था कि साइको सेरियल किलर काफी जालिम और भी रहम है जो कि बॉनलेस मेट खाने का शुकीन था क्योंकि वो कैनेबल था तो वो उसका फेवरिट था इसके बाद किलर टीवी आन करकी उसे देखने लगता है लेकिन फिर देखते ही देखते उस किलर की आँख लग जाती है तब किलर को सोता हुआ देखकर जोश आइस्ता आइस्ता करकी टाशा के पास आता है और वो टाशा को अज़ाद करने में भी काम्याब हो जाता है फिर और नहीं बलकि ये सीरियल किलर था जिसने चलाकी से मुझे बेहोश कर दिया फिर कुछ टाइम बात किसी चीज़ की आवाज सुनकर उस किलर की आख खुल जाती है और जब वो टाशा को चेक करने आता है तो उसे उसकी जगह पर ना पाकर बहुत गुसा होता है दूसरी तरफ जोश और टाशा भी अभी तक इसी बेस्मेंट में ही थे जो यहां से बाहर निकलने की काफी कोशिश कर रहे थे लेकिन अलगे लिए हर बार नकाम हो जाते थे अवो दोनों एक ऐसी जगह पर आ जाते हैं जहां उनके सामने बहुत सारी डट बोडिस पड़े हुई थी तो पर टाशा बिल्कुल टीक टाइम पर चुपकर किलर की नजर में आने से बच गई थी इसके बाद जब जोश को होश आती है तो वो देखता है कि किलर ने उसे बार टब में बांदा हुआ है यहां पर जोश उस किलर से पूछता है कि यह सब कुछ तुम क्यों करते हो तब कि जोश की तरफी आने लगता है इतनी ही देर में पीचे से टाशा जाती है और वो किलर को एक हैमर से स्टेप करके भिषोश कर देती है इसकी बाद वो जल्दी जल्दी जोश को टब से बाहर निकालने की कोशिश करती है जिसके अंदर वो सारा कैमिकल आने वाला था पिर तो किलर पर फैंक देता है और ऐसा होते ही किलर मर जाता है इसकी बाद वो दोनों सही सलामत गाड़ी में बैठ कर अपने घर की तरफ जाने लगते हैं यहां पर जोश टाशा को अपने फ्रेंड्स के प्लैन के बारे में बताता है कि आज मेरा दूसरा फ्रेंड विलियम और उसके फ्रेंड्स को बाम ब्लास्ट करके उड़ाने वाला है तबी बात सुनकर टाशा को बहुत दुख होता है उदर जोश का फ्रेंड भी अपने प्लैन के अकॉर्डिंग पार्टे में पहुंच गया था वो भी पूरी तैयारी के साथ बाम ब्लास्ट करने के लिए और तभी ज इनो फ्रेंड्स में सिर्फ जोशी जिन्दा बचा था जिसे टाशा अब पसंद करने लगी थी और इसी के साथ ही मुवी यहीं पर एंड हो जाती